दोस्तों blogging के लिए laptop की ज़रूरत पड़ती है। आप तो जानते हैं कि अगर एक आप ब्लॉग सेटअप करते हैं तो मोबाइल से किया जा सकता है। बहुत सारे लोग पूछते हैं क्या मोबाइल से blogging कर सकते हैं? हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं, लेकिन एक ऐसा समय आएगा कि आप खुद चाहिएगा कि अरे यार मोबाइल से पॉसिबल नहीं है सीरियस blogging करना। सीरियस का मतलब कि blogging को एज ए बिजनेस कैरियर लगाना। तो ऐसे में भैया कुछ पैसा जो है आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, जब अगर होस्टिंग पे कर सकते हैं, आप डोमेन पे कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा और हिम्मत करिए और एक मतलब कि laptop जो है ऐसा जो है कि ये मतलब सस्ते में ले लीजिए, बहुत हाई एंड का laptop लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे में क्या होगा कि मैंने आज एक और laptop परचेज किया है। ऑलरेडी मेरे पास पहले से पीछे देख सकते हैं कि अच्छा खासा laptop है जो कि एडिटिंग पर्पस से है, लेकिन blogging पर्पस से जो है इससे पहले मैं उसी पे भी blogging करता था। लेकिन क्या है ना कि अब ट्रैवल जो है थोड़ा ज़्यादा हो गया है, इधर उधर जाना पड़ता है, तो ऐसे में blogging इफेक्ट कर जाता था। तो मैंने सोचा कि एक laptop ले लूँ जो छोटा सा साइज हो, बड़ा भी साइज नहीं हो। फोर्टीन इंच का जो है मैंने laptop लिया है और मैं आज उसी के बारे में बताऊंगा कि अगर आपके पास कम बजट है और ढंग का अगर laptop लेना चाहते हैं तो कौन सा laptop ले। और इसके बाद मैंने सारा कुछ बताने के बाद मैं आपको दिखा देता हूं, ये मेरा laptop है। बराबर आप देखते हुए कि पीछे बैकग्राउंड में जो है नया जितने भी वीडियो आता है उसमें बैकग्राउंड में रहता है, वो laptop रखा रहता है। और ये laptop इतना मस्त है, ये लेनोवो का है और आपको देखिए कितना फ्लैट होता है, देखिए इतना पूरा का पूरा जो है आप देख सकते हैं एकदम सीधा हो गया है। और इसको जो है पूरा फोल्ड कर सकते हैं, एकदम कॉपी की तरह है, ऐसे रख लीजिए, ऐसे रख लीजिए, जितना जो करना है कर सकते हैं। और इसके बाद इसमें क्या है, इसमें खासियत क्या है पता है कि नाइट मोड में कहीं है, सपोज that कि जैसे अभी गर्मी का ज़माना है और रात में अगर आप मान लीजिए कि जे छत पे हैं बैठे हुए हैं और बाहर का लाइट नहीं है तो फिर भी काम आप कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके जो कीबोर्ड है इसमें बैकग्राउंड लाइट है, बैकग्राउंड लाइट है और वो भी थ्री मोड में है। एक है ऑफ का, दूसरा है थोड़ा सा ज़्यादा लाइट और तीसरा है कि उससे ज़्यादा लाइट आप ले सकते हैं। इसके बाद मतलब इसमें एक और फीचर है, मतलब फीचर की बात गजब का है, जितना प्राइस है उसके अनुसार से फीचर है। मैंने देख सुन करके लिया है। ब्रांड का नाम मैं बता देता हूँ, लेनोवो। और हाँ, अगर आप लोग कहिएगा तो मैं इसका अच्छे से रिव्यू करूंगा, अच्छे से आपको एक एक चीज़ जो है क्लोज शॉट लेकर के दिखाऊंगा कि यहाँ पे जैसे पोर्ट कैसा है, इसमें बैकग्राउंड लाइट कैसे जलता है, इसके बाद जो है इसका चार्जिंग कैसे, आप इससे जो है ऑफ भी रहेगा तो मोबाइल चार्ज कर सकते हैं, फास्ट चार्जिंग है, ये सब बहुत सारे फीचर हैं। तो जानना चाहते होइएगा तो आप कमेंट में करिएगा, मैं ज़रूर बताऊंगा। वैसे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूं, आप जा करके अमेजन पे चेक भी कर सकते हैं। इसका प्राइस मैं आपको बता देता हूं, मैंने जो लिया है इसको जो है चौंतीस हज़ार रुपया में लिया है और ये जो है I three processor है। एक बात याद रखिएगा, अगर आप जो है सोच रहे होइए कि अभी आई फाइव या आई सेवन ले ले तो इसमें आपका पैसा एक तरह से इन्वेस्ट हो जाएगा और कुछ ज़्यादा हो जाएगा। तो जब आपके पास बहुत सारे पैसे आ जाएंगे तो फिर जो है, जैसे मैंने वीडियो एडिटिंग के लिए जो है हायर वाला प्रोसेसर वाला मैंने laptop लिया है, इसके बाद बाद में डुअल मॉनिटर कर दिया, ये सब तो आप पीछे देख ही रहे हैं। लेकिन अब आप सोच रहे हैं कि भाई ये सब जब था ही तो फिर I three processor लेने की क्या ज़रूरत है। एक्चुअली पैसा उतना ही लगाना चाहिए जितनी की ज़रूरत हो। जब मेरा blogging के लिए सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल लिखना है और थोड़ा सा इमेज क्रिएट करना है, तो इमेज क्रिएट करने के लिए जो है डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर जो होता है, जैसे फोटोशॉप हो गया, जिम्प हो गया, इसके बाद जो इंकस्केप हो गया, या बहुत सारे जो मैं बराबर वीडियो में बताते रहता हूँ कि मैं कौन कौन सा सॉफ्टवेयर यूज करता हूँ, तो वो सब इस पर चल जाएगा। और blogging कहीं से भी, चूंकि मोबाइल में इंटरनेट एक्सेस रहेगा ही रहेगा, और कहीं भी मैं ट्रेवल करूँगा तो वहाँ से ब्लॉग आर्टिकल लिखता रहूँगा और मेरा blogging का जो कैरियर है उसमें कोई भी डिस्टर्बेंस पैदा नहीं होगा। इसीलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोग को बता दूं ताकि आपको तो पता चले कि जिस दोस्त को आप फॉलो करते हैं, जिस दोस्त की बात मानते हैं, वो कौन कौन सा सामान इस्तेमाल करता है। और अगर मैं फ्यूचर में भी कोई सामान लाऊंगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। चूँकि मैंने आपसे बराबर कहा है कि रिव्यू जो है एक दिन में मैं नहीं दे सकता हूं, इसलिए मैंने परचेज तो कर लिया था इस laptop को। परचेज करने के बावजूद भी इसका मैं रिव्यू अभी इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि रिव्यू दूंगा, उसका रीज़न ये है कि रिव्यू तुरंत तो दे सकते नहीं है। हो सकता है कि एक सप्ताह इस्तेमाल करने के बाद कोई प्रॉब्लम आए, प्रॉब्लम आए या इसको इस्तेमाल करते हुए कुछ ऐसा प्रॉब्लम आ जाए जो आपको अगर मैं अभी कह दूं कि रिव्यू है तो पता नहीं चलेगा, आप भी परचेज कर लीजिएगा और आप नुकसान में जा सकते हैं। तो ये गलती तो मैं करने वाला नहीं हूं। तो क्या आप चाहते हैं कि मैं इसका रिव्यू करूंगा? तो फ्यूचर में रिव्यू और अच्छे से क्लोज शॉट लेकर के भी एक वीडियो बना दूंगा। एनीवे, आपका क्या ओपिनियन है, आप कौन सा laptop लेना पसंद करते हैं या आपका विश लिस्ट में कौन सा laptop है, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लाइक तो बनता ही बनता है और शेयर अपने दोस्त के साथ तो कर ही दीजिएगा, इतना तो विश्वास है ही। एनीवे, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।